प्लूप जब लिए चाहिए और साधी सुदा हैं कुछ यंग एस्टर्स हैं सब मुश्कुरा रहे हैं और मैंने सुना है कि आप सब लोग इस करते हैं इसको किसे सब लोग कहता है इसक करते हैं प्यार करते हैं और मेरे नजरिये में प्यार क्या होता है इस क्या मैं आपको बताना चाहता हूँ और जो यंग होते हैं वो ज़्यादा प्यार करते हैं क्यों मैं आपको एक छोटा सा मैं अपना बनाए हूँ अपना जो मैं मेरी फिलिंग से मैं वो बताना चाहूँगा आप वो करते हैं या नहीं करते हैं यह आपको डिसाइड करना है और मेरा प्यार जो होता है दोस्ट रिस्क से इस्क करता हूँ आज जिसने रिस्क से इस्क करना सीख लिया उसे काम्याब होने से पूरी हो सकता है अक्सल लोग रिस्क से इसक नहीं करते हैं रिस्क लेना पड़ेगा life में अगर आप रिस्क नहीं लेगए तो इसकाम नहीं हो सकते हैं आज जितने लोग जितने लोग middle class family में हैं दोस्ट आप गोर से देखेगा वो रिस्क लेने में ड़ते हैं और जितने टॉप पे हैं वो रिस्क लेते हैं रिलाइंस ने जीओ का लाके रिस्क लिया था फ्री में ओफर दिया था रिलाइंस ने जब जीओ लॉंच किया था रिस्क लिया था उजनोंने रिलाइंस ने जब मोवाईल लाया था कर लो दुनिया मुठ्थी में, रिस्क लिया था, और आज देखी हो कहां है, दोस्ट, आपको भी रिस्क लेना पड़ेगा, डियू साफ्ट, एक रिस्क है, यस मैंने जब जुइन किया था, चलेगा कि नहीं चलेगा मैं नहीं जानता था, लेकिन मुझे खुद पर भरुसा था, yes I can do it, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, और आप गौर से देखिए दोस्त, आपके लाइफ में रिस्क क्या है, आप रिस्क कहा ले रहे हैं, लास्ट रिस्क आप क्या लिए हैं, आप याद कीजिए, आपका लाइफ बिना रिस्क का चल रहा है, गला, no risk, no gain, more risk, more gain, what do you want, आप क्या चाथे हैं, और आप गौर से दिखिएगगा अपने लाइफ में, आप डेली क्या रिस्क ले रहे हैं, नहीं ले रहे हैं दोस्त, करोना में बाहर निकल पर होई रिस्क ले रहे हैं, जिंदगी का रिस्क ले रहे हैं, लेकिन हम 10,000 का रिस नहीं ले रहे हैं और आप सबसे पूछना चाहता हूं कि लोग को लगता है सबसे बरा रिस्क है कि मेरा 10,000 डूग जाएगा और मैं आपसे पूछना चाहता हूं आप 10,000 बचा के अपनी पत्नी को नौलखा हार दे देंगे क्या अपने बच्चों को 10,000 में पूरा पढ़ा देंगे क्या इस 10,000 में आप क्या कर लेंगे लेकिन हाँ अगर यहां 10,000 लगा देते हैं आप करोर रुपया कमा सकते हैं इस चांस रिस्क है तो इस्क है और मैं आप सब को कहना चाहता हूं आईए मेरे जैसा इसक कीजिए क्योंकि इसक के बिना मुझे नहीं लगता जिन्दगी अच्छी है